दोस्तो हर्याली तीज पर तीज माता को तीन चीजे कभी मत चड़ाना, अन्य था आपका बरत खंडित हो सकता है, माता पारबती क्रोधित हो सकती है, ये तीन चीजे तीज पर घर में लाना भी अशुब माना जाता है, घर परिबार बरबाद हो जाता है, खास कर सोहागिन महि भूल कर भी ना करें ये गलतियां। साबन के पवित्र महीने में कुबारी कन्याय तथा सोहागिन महिलाएं जूला जूलती हैं और हातों में खूबसूरत चूडियां पहनती हैं। पर खुशी देखी जा सकती हैं। दोस्तो अगर आपके माता पिता नहीं हैं तो आप जगत की माता यानि माता पारबती को अपनी माता मान सकते हैं। आप एक बार सच्चे हरदय से माता पारबती को पुकार कर तो देखिए। वो आपकी सच्चे हरदय से निकली पुकार को अबश्य सुरेंगी। क्योंकि वो जगत मा है, संसार की मा है। आपकी सभी इच्छाएं मा अबश्य पूर्णने करेंगी। दोस्तो लेकिन क्या आप जानते हैं। खास कर हर्याली तीज पर तीज माता को ये तीन चीजे भूल कर भी कभी मत चड़ाना। गोर पाप माना जाता है। आपका बिरत खंडित हो सकता है। आपके परिबार में धेर सारे कष्टों की उत्पत्ती हो सकती है। माता रानी क्रूदित हो सकती हैं क्योंकि ये बिरत माता पारबती से सम्मंदित है। दोस्तो आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर दबाईएगा। सच्ची दिल से कमेंड बॉक्स में लिखे ओम नबस्शिबाई, जै माता पारबती, जगत की मा के लिए एक लाइक तो बनता है। दोस्तो हर्याली तीच पूजा कश्शु महुरत, हर्याली तीच इस बार 31 जुलाई 2022 दिन रभीभार को मनाये जाएगा। पूजा का शुब महुरत है, सुभा दो बच कर 69 मिनट पर शुरू होगा, जो की एक अगस्त को सुभा चार बच कर 18 मिनट पर खतम होगा, महुरत काफी लंबा है, ऐसे में आपकी पूजा बहुती शुब और मंगल कारी होगी, लेकिन कुछ बातों का ध्यान अबशी रखे खास कर तीज माता को तीन चीजे कभी मत चड़ाना, शुब नहीं माना जाता, आये जानते हैं, दोस्तों हर्याली तीज पर अगर आपको मासिक धरम हो जाए, तब ऐसे में आपको ब्रत को नहीं तोड़ना चाहिए, मासिक धरम के दोरान भी आप हर्याली तीज का पावन प जैसे आप बाकी दिनों में करते चले आ रहे हैं, मासिक धरम के डड़ से पूजा भक्ती से दूर नहीं भागना चाहिए, क्योंकि भगबान भी आपकी परिक्षा लेते हैं, और ये बात हमें कभी नहीं भूलना चाहिए, आप ब्रत का पालन अबश्य करें, पर पूजा कि परिक्षिब और मा पार्बती के पुनर मिलन के पर्ब के रूप में मनाया जाता है, इस ब्रत को लेकर देश के अलग-अलग इस्थानों पर और अलग-अलग राजियों में तरह-तरह के नियम हैं, इन ब्रतों का पालन अबश्य करना चाहिए, जो सुहागिन महिला सच्चे हर्दै से हर्याली तीज का पाबन पर्ब मनाती है, तो उसे साथ जन्मों तक का साथ मिल जाता है, ऐसे प्रिमी जोडों को स्वर्ग में इस्थान मिलता है, दोस्तों भूल कर भी ब्रत के दिन ना करें ये गलतियां, हर्याली तीज का ब्रत निर्जला रखा जाता है, इसलि या बीमार महिलाओं के लिए इस तरह के नियम नहीं है। गर्बती महिलाओं और कुबारी कन्याओं ब्रत से पहले संकल्प लेने के बाद फलाहार लेकर इस ब्रत का पालन कर सकती है। कुबारी कन्याओं भी हर्याली तीच का पावन पर्व मनाती है। इससे भगबान शिबी की तरह ही अच्छे बर्की प्राप्ती होती है। दोस्तो ब्रत के समय साप सपाई का विशेज ध्यान रखना पड़ता है। ऐसे में हर्याली तीज का आपका ब्रत होगा। और जहां पर आप सोते हैं यानि उस बैट शीट को बदल देना चाहिए। और साप बैट शीट पर ही ब्रत के दोरान बैटना चाहिए। ब्रत के दोरान गंदी चादर पर कभी नहीं बैटना चाहिए। दोस्तों खास कर हर्याली तीज पर सोहागिनों को क्रोध करने से बचना चाहिए, मुक्ष से गंदी-गंदी गालियां नहीं देना चाहिए, माता गौरी की तरह मन पवित्र रखना चाहिए, बच्चों के प्रती मम्ता का आचरण होना चाहिए, क्योंकि क्रोध हमेशा अगर गलती से भी आपको क्रोध आ गया, तो समझो आपका ब्रत खंडित, माता गौरी क्रोधित हो जाती हैं, और आपके घर को हमेशा के लिए त्याग देती हैं, माता लक्षमी भी त्याग देती हैं, ब्रत के दोरान काले और सफेद वस्तिर को ना पहने, क्योंकि इसे सो भागिन महिला को इस पाबन अपसर पर, यानि हर्याली तीज पर किसी पराई इस्तिरी के बस्तिर मांग कर नहीं पहनना चाहिए, बस्तिर आप बाजार से नए खरी दे, या आप अपनी शादी का जोड़ा पहन सकती हैं, हर्याली तीज पर शादी का जोड़ा बहुत पुराने कपड़ों के ऊपर अपनी शादी की चुन्नी अबशी ओड़ लें, दोस्तों किसी भी सोहागिन महिलाओ को दूसरी महिला का श्रिंगार मांग कर अपने माथे पर, चहरे पर, तथा पैरों में और हातों में, किसी भी हिस्से पर कभी नहीं लगाना चाहिए, अपना खुद का श्रिंगार ही इस्तिमाल करना चाहिए, और माता के चरनों से मिला श्रिंगार ही लगाना चाहिए, पती पतनी को पूझा पाट के दोरान थोड़ा सयम रखना चाहिए, इस समय थोड़ी दूरी बना कर चलें। तो लाल कपड़ा बिचा कर ही लगाना चाहिए, तथा पीला कपड़ा भी बिचा सकते हैं, लेकिन लाल रंग माता रानी को अती प्रिये है, हमेशा याद रखें, कपड़ा गंदा मैला ना हो, फटा हुआ ना हो, शुब नहीं माना जाता, माता क्रोधित हो जाएंगी, प्रिशा ध्यान से देख ले, जो शुरिंगार आप माता रानी को चड़ाने बाले हैं, वो खराप नहीं होना चाहिए, शुरिंगार आप बाजार से नया खरीदगर ही माता को अरपित करें, मा गोरी को शुरिंगार अरपित करने से महिलाव को सौभागेबती का बर्दान प्राप्त होता है, दोस्तो खास कर हर्याली तीज पर तीज माता को सफेद रंग का फूल कभी अरपित नहीं करना चाहिए, हम आपको बता दें कि मा गोरी को गुलाप का फूल अती प्रिये है, गुलाप का फूल अरपित करने से मा बड़ी प्रसन होती है, और आपके घर मे सुक समर्दी हमेशा के लिए बनी रहती है, दोस्तो हर्याली तीज पर जब आप अपनी सास और ननंद के लिए जो थाली सजाने बाले हैं, उसके अंदर सफेद कपड़ा रखकर उपहार में नहीं देना चाहिए, अगर घर में कोई बड़ा नहीं है, तो आप उनके नाम से थाली निकाल कर किसी बुजुर्ग महिला को दान में दे सकते हैं, दोस्तो हर्याली तीज पर जितना आप हरे रंका दान करेंगे, उतना ही मा पारवती की किरपा प्राप्त होगी, घर में माता लक्षमी का वास होगा, सुक समर्दी से भरपूर आपका जीबन और खूपसू दोस्तो हर्याली तीज का ब्रत जब तक आपका मन नहीं है, तब तक इस ब्रत को नहीं रखना चाहिए, इससे आपका ब्रत खंडित माना जाएगा, ब्रत हमेशा सच्चे भाव और दिल से ही रखना चाहिए, शुब माना जाता है, दोस्तो जब आप तीज पर खाना बनाए तो लहसुन प्याज खाने में भूल कर भी मत डालना, इससे माता गौरी का अपमान माना जाएगा, हर्याली तीच का पावन पर्ब आपवित्र हो जाएगा, भगबान शिब नाराज हो जाएगे, भोजन में आपको खीर, पूरी, हलबा आदी, आलू की सबजी, छोले की सबज की तरह ही माना जाता है, दोस्तो इस दिन चाकु छुरी घर में नहीं लाना चाहिए, बहुत ही अशुब माना जाता है, हर्याली तीच पर जूला अबश्य जूलना चाहिए, इससे माता पारबती तथा शिबिगोरी का आश्रिभात प्राप्त होता है, हर्याली तीच पर ए दाप्त करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें ओम नबस शिबाय जैमाथा पारबती मा पारबती के लिए एक लाइक तो बनता है